नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। सबसे पहली सूचना है शिक्षा सेवा चयन आयोग की। लिखा है, उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के इंतजार में अटकी हजारों भर्तियां, मार्च के अंतिम सप्ताह तक होना था आयोग का गठन, कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण प्रक्रिया ठप। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के इंतजार में बेसिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा विभाग में हजारों भर्तियां अटकी हुई हैं। विधानमंडल की ओर से गठन का प्रस्ताव पारित होने और नियमावली तैयार होने के बाद भी अब तक इस दिशा में कोई भी काम नहीं हो सका। कोरोना का तो इनको एक बहाना मिल गया है, भर्तियां तो इनको वैसे भी रोकनी ही थी। नीचे लिखा, बेसिक शिक्षा परिषद के सहायक अध्यापकों, सहायता प्राप्त विद्यालयों के सहायक अध्यापकों व शिक्षणेतर कर्मचारियों, माध्यमिक शिक्षा विभाग के सहायता प्राप्त विद्यालयों और उच्च शिक्षा विभाग के सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में शिक्षकों व शिक्षणेतर कर्मचारियों की भर्ती के लिए नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन किया जाना है। इसके लिए कमेटी गठित करके आयोग की नियमावली भी तैयार कर ली गई है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने भी सरकार से आयोग के गठन को लेकर के हलफनामा दायर करने को कहा था। तो चूंकि अब उच्चतर की, बेसिक की और माध्यमिक की ये तीनों भर्तियां इस आयोग से होनी है और जो बाबू होते हैं इन विद्यालयों में उनकी भी भर्तियां इस आयोग से होनी है। इसीलिए अब किसी भी आयोग से, पुराने आयोग से कोई भी भर्ती नहीं होगी। इसीलिए उत्तर प्रदेश की जो भर्तियां हैं वो रुकी हुई हैं। लिखा है उच्च शिक्षा विभाग में होनी है उनतालीस सौ पदों पर भर्ती। माध्यमिक शिक्षा में अठारह हज़ार पदों का जो अधियाचन है वो भेज दिया गया है। टीजीटी और पीजीटी का यहाँ पर लिखा हुआ है करीब अठारह हज़ार पद खाली, और बेसिक में होनी है पैंतालीस सौ भर्ती। तो एडेड जूनियर हाई स्कूलों में भर्ती की बात हो रही है। अब ये जो तीनों भर्तियां हैं नए आयोग से होंगी और यहाँ पर लिखा आयोग के गठन में लगेगा वक्त। नीचे जो आ, ये यहाँ पर स्टेटमेंट छपा हुआ है, प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा विभाग के हैं मोनिका सहगल। इन्होंने कहा कि उच्च शिक्षा चयन आयोग के गठन की प्रक्रिया चल रही है। आयोग की नियमावली, आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति में अभी समय लगेगा। जल्द से जल्द आयोग के गठन का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन फिलहाल कोई समय सीमा नहीं बता सकते। कुल मिलाकर के जितनी भी सूचनाएं सब इसी तरीके की हैं कि ये भर्ती रुक गई, वो भर्ती रुक गई, ये रिजल्ट स्थगित हो गया। और यहाँ पर एक और सूचना है, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की कल एक UPSSSC में मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग में कुछ फैसले लिए गए हैं, उसकी सूचना है। लिखा, कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए बरते जा रहे जरूरी एहतियात को ध्यान में रखते हुए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने भर्तियां टाल दी हैं। संक्रमण का प्रभाव कम होने के बाद ही भर्ती संबंधी विज्ञापन निकालकर आवेदन लिए जाएंगे और परीक्षाएं व साक्षात्कार होंगे। आयोग में हुई बैठक में यह फैसला हुआ। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को समूह ग तक के पदों का अधिकार है। आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार ने पारदर्शी तरीके से भर्तियों के लिए एक नीति तैयार की है, जो मैंने आप लोगों को बताया था पीईटी के लिए।
यही सूचना एक और समाचार पत्र में छपी हुई है। लिखा, कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए बरते जा रहे जरूरी एहतियात को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने भर्तियां टाल दी हैं। संक्रमण का प्रभाव कम होने के बाद ही भर्ती संबंधी विज्ञापन निकालकर आवेदन लिए जाएंगे और परीक्षाएं व साक्षात्कार होंगे। आयोग में हुई बैठक में यह फैसला हुआ है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को समूह ग तक के पदों पर भर्ती का अधिकार है। आयोग के अध्यक्ष प्रवीर कुमार ने पारदर्शी तरीके से भर्तियों के लिए एक नीति तैयार की है और इसके आधार पर इसी माह से विज्ञापन निकालते हुए ऑनलाइन आवेदन की तैयारियां थी, लेकिन कोरोना संक्रमण के बचाव के लिए इन भर्तियों को फिलहाल आगे के लिए टाल दिया गया है। संक्रमण का प्रभाव कम होने के बाद ही आयोग अब नई भर्तियों के लिए विज्ञापन निकालने पर विचार कर रहा है। आयोग का मानना है कि सभी के पास ऑनलाइन आवेदन करने की सुविधा नहीं है और उन्हें इसके लिए घरों से बाहर निकालना पड़ेगा और मौजूदा समय ये उनके लिए खतरनाक हो सकता है। और इसी तरह कुछ और परीक्षाओं के बारे में भी लिखा है कि जो वीडियो का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसको भी टाल दिया गया है और जो जूनियर असिस्टेंट की जो टाइपिंग होनी थी चार हज़ार दो सौ चौंसठ पदों के लिए, उस टाइपिंग की जो डेट अठारह मार्च से होनी थी उसको भी स्थगित कर दिया गया है। अब ये सब इन सब की एक नई जो तिथि है वो आगे बताई जाएगी। इसके बाद में एक और सूचना है कि पूरा देश लॉकडाउन नहीं माने तो होगी जेल। राज्यों को प्रावधानों का सख्ती से पालन कराने का निर्देश, गैर जरूरी काम से निकलने पर होगी कार्रवाई। लिखा है कि आ, कोरोना का प्रसार रोकने के लिए लगभग पूरा देश लॉकडाउन कर दिया गया है। सोमवार रात तक 30 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने पूर्ण लॉकडाउन का ऐलान कर दिया, जिनमें कुल 548 जिले हैं। बाकी छह राज्यों में कुल क्षेत्रों में लॉकडाउन किया गया है। इस बीच केंद्र सरकार ने राज्यों से लॉकडाउन के प्रावधानों को नहीं मानने वालों पर सख्ती करने का निर्देश भी दिया है। इसके तहत किसी ने गैर जरूरी काम के लिए सड़क पर उतरने की कोशिश की या भीड़ इकट्ठी की तो छः महीने की जेल या हज़ार रुपये जुर्माना दोनों हो सकता है। यहाँ पर प्रधानमंत्री जी का एक स्टेटमेंट भी लिखा हुआ है। लिखा है, अभी भी कई लोग इसे गंभीरता से नहीं ले रहे हैं, कृपया अपने आप को बचाएं, अपने परिवार को बचाएं, राज्य सरकारें नियमों का पालन करवाएं, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री। इसके बारे में मैंने कल एक वीडियो बनाया था और आप लोगों से बताया था कि लोग अभी भी गलती कर रहे हैं और इस संक्रमण से बचने के लिए जनता को ही उपाय ढूंढना होगा। और यहाँ पर लिखा, आज रात से आना जाना बिल्कुल बंद। लिखा हुआ है कि कोरोना की कड़ी तोड़ने के लिए रेल और सड़क के बाद अब हवाई मार्ग भी पूरी तरीके से बंद करने का फैसला किया गया है। मंगलवार आधी रात घरेलू उड़ानों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। यह पाबंदी इकतीस मार्च तक आधी रात तक के लिए है। कोरोना से प्रभाव, कोरोना के प्रभाव से बचने के लिए यहाँ पर कुछ और चीज़ें और फैसले लिए गए हैं, जहाँ पर लिखा हुआ है कि कुछ समय के लिए जेल से रिहा हो सकते हैं कैदी।
कोरोना जहां दुनिया के लिए अभिशाप बन गया है, वहीं कुछ कैदियों को यह थोड़ी राहत भी दे सकता है। कोर्ट ने जेल में बंद कैदियों की कोरोना से सुरक्षा के इंतजामों पर स्वतः संज्ञान लेकर शुरू की गई सुनवाई में कहा कि संविधान के अनुच्छेद 21 में मिले जीवन के अधिकार के तहत यह सुनिश्चित किया जाना जरूरी है कि कोरोना संक्रमण जेलों में न फैले। कोर्ट ने जेलों में भीड़ कम करने के लिहाज से ये आदेश जारी कर दिए हैं ताकि कैदियों के बीच सुनिश्चित दूरी के बीच निश्चित दूरी सुनिश्चित हो और उन्हें संक्रमण से बचाया जा सके। ध्यान रहे कि कुछ दिन पहले ईरान में बड़ी संख्या में कैदियों की रिहाई की गई थी। तो जो कैदी साधारण जुर्म में जेल में गए हैं उनको बाहर निकाल दिया जाएगा। यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ किस तरीके के कैदियों को बाहर निकाला जाएगा। देखिए, कोर्ट ने कहा कि उदाहरण के तौर पर उन कैदियों की रिहाई पर विचार हो सकता है जो सात साल या उससे कम की सजा के जुर्म जुर्म में दोषी या विचाराधीन है, या जो लोग कानून में तय अधिकतम सजा से कम सजा पाए हैं। कोर्ट ने साफ किया कि किस श्रेणी के कैदियों की रिहाई होगी, यह तय करने का अधिकार हाई पावर कमेटी को होगा। भारत में अब तक जो कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या वो चार सौ इक्यासी हो गई है। कल अस्सी नए रोगी जुड़े उस संख्या में और नौ या दस व्यक्ति अब तक मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं। बैंकों का भी जो टाइम टेबल है वो बदल गया है। यहाँ देख लीजिए, लिखा है नया खाता खोलने, एफडी व लोन जारी करने पर रोक। जो साधारण कार्य थे सभी संस्थानों के वो रोक दिए गए हैं। जैसे अस्पतालों में ओपीडी इत्यादि बंद कर दी गई है, केवल कोरोना के जो मामले हैं वो देखे जा रहे हैं। और इसी तरीके से बैंक में अब नया खाता खोलना और एफडी और लोन इत्यादि पर रोक लगा दी गई है। कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए बैंकों में नया खाता खोलने, एफडी, नया लोन जारी करने पर रोक लगी रहेगी। वहीं पासबुक प्रिंट करने की सुविधा भी रोक दी गई है। केवल कैश लेन देन की सुविधा मिलेगी। चेक जमा करने के लिए अंदर नहीं जा पाएंगे। बाहर लगे ड्रॉप बॉक्स या जमा मशीन से ही चेक लिए जाएंगे। एक बार में सिर्फ दो ग्राहकों को ही बैंक परिसर में जाने की अनुमति होगी। स्टाफ स्टाफ जो होता है वो भी केवल पचास प्रतिशत ही बैंक में आएगा। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि इंडियन बैंक एसोसिएशन के निर्देश पर शाखाओं में काम के घंटे भी कम कर दिए गए हैं। ग्राहकों के लिए बैंकिंग केवल अब दो बजे तक रहेगी, जिससे पाँच बजे तक स्टाफ घर वापस जा सके। अभी आमतौर पर आठ बजे तक बैंक बंद हो पाते हैं। तो ये सब चीज़ें बदल गई हैं। अब वहीं पर एक सूचना और है कि यूपीपीएससी कापियों का मूल्यांकन भी रुका। लिखा, कोरोना वायरस संक्रमण के मद्देनजर हुए लॉकडाउन के बाद लोक सेवा आयोग में कापियों के मूल्यांकन समेत सभी जरूरी काम रोक दिए गए हैं। आईटी और लेखा अनुभाग को छोड़ आयोग के बाकी सभी विभागों में 25 मार्च तक की छुट्टी घोषित कर दी गई है। इस बाबत आयोग के सचिव जगदीश की ओर से आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। लोक सेवा आयोग में इन दिनों PCS 2018 की मुख्य परीक्षा की कापियों के मूल्यांकन को अंतिम रूप दिया जा रहा है। नीचे लिखा है कि साथ ही रिजल्ट तैयार करने की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। वहीं असिस्टेंट रजिस्ट्रार समेत कुछ अन्य प्रमुख भर्ती परीक्षाओं के परिणाम भी तैयार किए जा रहे हैं। कोरोना वायरस संक्रमण के मद्देनजर प्रयागराज में लॉकडाउन की घोषणा के बाद महत्वपूर्ण काम ठप हो गए हैं। आयोग के सचिव जगदीश की ओर से दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। तो यही सब सूचनाएं लिखी हुई हैं। हाईकोर्ट भी बंद हो गया है, विधानसभा सचिवालय भी बंद हो गया है, लोक सेवा आयोग भी एक तरीके से बंद ही है और केवल कुछ कार्य ही किए जा रहे हैं। पुलिस कर्मियों के स्थानांतरण पर भी रोक लगा दी गई। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। और ये देखिए, किसी ने भेजा था व्हाट्सएप पे, जो डर गया समझो बच गया। इसलिए कोरोना से डरिए और एहतियात बरतिए, सहयोग करिए अपना, अपने देश का, अपने लोगों का। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।